नमस्कार साथियों, आज से हम शुरू कर रहे हैं छत्तीसगढ़ का मध्यकालीन इतिहास। ठीक है, सबसे पहले मैप से देखने की कोशिश करेंगे कि कौन सा वंश कहां पर शासन करेगा जो मध्यकालीन इतिहास से संबंधित है। तो हेडिंग डाल लीजिए सारे, छत्तीसगढ़ का मध्यकालीन इतिहास। जो लाइव जुड़े हो, I hope सारी चीजें सही हैं आपके साथ, वीडियो क्वालिटी, वॉइस क्वालिटी, मध्यकालीन इतिहास। ठीक है, छत्तीसगढ़ का मध्यकालीन इतिहास। ये जो मध्यकालीन इतिहास है इसकी शुरुआत हम कब से मानते हैं, ये एक बात है। देखिए 1000 ईस्वी के आसपास से मध्यकालीन इतिहास की शुरुआत मान सकते हैं। एग्जैक्ट टाइम पीरियड नहीं है बिल्कुल भी कि इस काल के बाद ही मध्यकालीन माना जाएगा। सबसे पहली बात, ठीक है क्या, सबसे पहली बात कोई एग्जैक्ट टाइम पीरियड नहीं है। ठीक, मतलब 10वीं शताब्दी ईस्वी, 900 ईस्वी, 1000 ईस्वी के आसपास का समय मध्यकालीन इतिहास कहलाता है। एग्जैक्ट टाइम पीरियड कहीं भी क्लासीफाई नहीं किया गया है। ओके, <clears throat> तो ये मध्यकालीन इतिहास हमको क्लियर हो गया। इसके पहले जो आपके प्राचीन इतिहास के कुछ वीडियो, कुछ टॉपिक जो पेंडिंग है वो आपको दे दिए जाएंगे, क्योंकि वो वीडियो रिकॉर्ड हुआ फिर उसमें दिक्कत आ गई, फिर रीशूट करना पड़ेगा, ये समस्या आ गई थी। तो चलिए अभी आज शुरू कर रहे हैं छत्तीसगढ़ का मध्यकालीन इतिहास, जिसमें कौन कौन से वंश हम पढ़ेंगे इधर देखिएगा। सबसे पहले जो आज का मेन टॉपिक होने वाला है वो है कल्चुरी वंश। ठीक है, तो मध्यकालीन इतिहास में पहला पढ़ना है कल्चुरी वंश। कल्चुरी वंश, ठीक, ओके। और आज यही शुरू हो रहा है। कल्चुरी वंश की दो शाखा पढ़नी है, एक रतनपुर में और एक रायपुर में। ठीक है, दो अलग अलग शाखा चलेगी, एक रतनपुर में एक रायपुर में। उसके अलावा जो दूसरा बहुत ही प्रमुख हमको वंश पढ़ना है छत्तीसगढ़ के मध्यकालीन इतिहास से संबंधित, वो है काकतीय वंश। ठीक है, काकतीय या चालुक्य वंश, काकतीय या चालुक्य वंश, दोनों में क्या अंतर है, क्या एक ही वंश है कि अलग अलग वंश है और दो नाम क्यों है, ये सब क्लियर करेंगे जब ये पढ़ेंगे। इनका क्षेत्र था चक्रकोट, भ्रमरकोट, मतलब ये बस्तर वाला क्षेत्र आप ले लो पूरा बस्तर, ठीक, बस्तर वाले क्षेत्र में। तीसरा जो वंश हमको पढ़ना है जो काकतीय के पहले जस थे बस्तर वाले क्षेत्र में, वो थे छिंदक नाग वंश। कौन? छिंदक नाग वंश। ठीक है सर, यही बस्तर वाले क्षेत्र में चक्रकोट, भ्रमरकोट, बस्तर ही लिख देते हैं पूरा। चौथा वंश जिसके बारे में पढ़ना है कवर्धा वाले क्षेत्र में, फड़ी नाग वंश। फड़ी नाग वंश पहले क्लियर कर लेते हैं ना क्या क्या पढ़ना है, वो बता रहे हैं आपको। फड़ी नाग वंश, ठीक है, ये जो क्षेत्र रहेगा आपका रहेगा कवर्धा, कवर्धा के फणी नाग वंश।
उसके अलावा एक वंश और पढ़ना है सोमवंश, लेकिन सोमवंश हमने प्राचीन इतिहास में ज्यादातर देखे थे। एक सोमवंश आपको यहां पर भी मध्यकालीन इतिहास में देखना पड़ेगा, जो कहलाएंगे कांकेर के सोमवंश, ठीक है। तो लिख देते हैं सोमवंश, कहाँ के? कांकेर के सोमवंश, मध्यकालीन इतिहास का पार्ट होता है ये कांकेर। क्लियर? इतने वंश के बारे में हमको मध्यकालीन इतिहास से पढ़ना है। हाँ छूट बचा है तुषार, मैं आपको दूंगा, जैसे मैंने कहा उस वीडियो के साथ प्रॉब्लम हो गई दो बार, ठीक है, तो फिर से अल्टीमेटली रिकॉर्डिंग करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, तो आपको रिकॉर्ड करके इस हफ्ते मिल जाएगा राजर्षि तुल्य और पर्वतद्वारक, ठीक है, वो दे देंगे आपको। चलिए, तो ये आपको मध्यकालीन इतिहास के अंतर्गत ये 5 वंश पढ़ने हैं मुख्य मुख्य तौर पे। आइए लोकेट करते हैं। तो सारी चीजें ऑलरेडी यहाँ पर लिखी हुई है, लोकेट करने वाली बात इतनी है कि जब हम बात करेंगे इस क्षेत्र की, ठीक है, इस क्षेत्र की बात करेंगे, पूरा बस्तर वाला क्षेत्र, ठीक, तो यहां पर एक वंश जो होगा वो पहले आएगा छिंदक नागवंश, ठीक है, छिंदक नागवंश, और छिंदक नागवंश को रिप्लेस करके, छिंदक नागवंश को रिप्लेस करके यहां पर आ जाते हैं काकतीय, यहां पर आ जाते हैं काकतीय, ठीक, ठीक है सर। जो मध्य छत्तीसगढ़ का हिस्सा है वहां पर कौन शासन करेंगे? जो मध्य छत्तीसगढ़ का हिस्सा है पूरा, मैं यहां से लेकर रायपुर ले लेता हूं इस तरीके से ऐसा, यहां पर जो शासन करेंगे वो करेंगे सर कल्चुरी, कल्चुरी करेंगे, कल्चुरी। इसमें रतनपुर का हिस्सा मतलब बिलासपुर का हिस्सा भी ले रहा हूं, रायपुर का भी हिस्सा ले रहा हूं, यहां पर कल्चुरी शासन कर रहे हैं। आइए, ये जो क्षेत्र आपको कांकेर का दिख रहा है थोड़ा ऊपर, ये वाला हिस्सा जो कांकेर का दिख रहा है, इसमें आप पढ़ रहे हैं कांकेर के सोमवंश के बारे में, ठीक है। और एक हिस्सा जो आप कवर्धा वाले एरिया में देख पा रहे हो इधर, ये कवर्धा वाला एरिया, यहां पर आप पढ़ेंगे फणी नागवंश, फणी नागवंश। क्लियर? मैप से लोकेट कर पाए, ठीक है, कोई बड़ी चीज नहीं, सिंपल है इतना, ठीक। चलिए, तो इन्हीं सब वंश के बारे में हमको पढ़ना है मध्यकालीन इतिहास में, लेकिन अच्छा खासा पोर्शन कवर करता है आपका मध्यकालीन इतिहास, क्योंकि जो कल्चुरी वंश है और काकतीय वंश है वो काफी लंबा है, उसमें बहुत सारी बातें हमको पढ़नी होती है। यहां तक क्लियर है क्या सभी को? आइए अब हम शुरू करेंगे सबसे पहला राजवंश जो मध्यकालीन इतिहास से संबंधित है, कल्चुरी वंश। नेक्स्ट पेज में आपकी हेडिंग रहेगी कल्चुरी वंश, ठीक है, कल्चुरी वंश। और आज कल्चुरी वंश में हम देखेंगे कल्चुरी वंश का इतिहास, कल्चुरी वंश का इतिहास कि कहां से इसकी शुरुआत हुई है। कल्चुरी वंश का इतिहास, इतिहास तो पढ़ ही रहे, कल्चुरी वंश के इतिहास की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। आइए समझते हैं सारा।
जनजातीय विद्रोह भी काकतीय के अंतर्गत, सारा बहुत सारा चीज इसमें आ जाता है। और जैसे हम देख पाते हैं जब कल्चुरी हम पढ़ते हैं, काकतीय पढ़ते हैं, तो हम आधुनिक इतिहास में भी प्रवेश कर जाते हैं, ठीक है। चलो, तो आज हमको कलचुरियों का क्या इतिहास रहा है इसकी बात करेंगे। क्या छत्तीसगढ़ में जो ये कल्चुरी वंश पढ़ रहे हैं क्या ये प्रॉपर छत्तीसगढ़ के ही थे शुरू से? ये नहीं, ये शुरू से छत्तीसगढ़ से नहीं थे। मतलब कल्चुरी वंश की जब नींव रखी गई तो वो छत्तीसगढ़ में नहीं, छत्तीसगढ़ के बाहर रखी गई। कहाँ रखी गई, कैसे रखी गई, ये सारी बात होगी आज की, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ की कल्चुरी आज शुरू नहीं हो रहा है, आज कल्चुरी शुरू हो रहा है। सबसे पहले कहाँ से आए उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। अब एक और बात, कल्चुरी वंश को और किस किस नाम से जाना जाता है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए कलचुरियों का अन्य नाम देखते हैं। कल्चुरी बोल दिया, कटसुरी, ठीक है, कटसुरी बोल दिया, ठीक है। ये सारे अलग अलग नाम बता रहा हूं। कलचुरी, कटसुरी, कटचुरी, कटचुरी, चेदी वंश या चंदी वंश, ये सभी वंश। और एक तो इंपॉर्टेंट भूल गया मैं, है वंश, ठीक है, है वंश। इन सभी नामों से हम कलचुरियों को जानते हैं। कलचुरियों को कलचुरी तो बोलते ही हैं, उसके अलावा है वंशी भी बोलते हैं, कटसुरी भी बोलते हैं, कटचुरी भी बोलते हैं, चेदी वंश या चंदी वंश भी बोलते हैं, ठीक है। ये सारे अलग नाम हैं इनके। क्लियर इतनी बातें। इनका समय कहां से शुरू हो रहा है सर? इनका समय तकरीबन 6वीं शताब्दी ईस्वी से शुरू हो रहा है। इनका समय तकरीबन 6वीं शताब्दी ईस्वी से शुरू हो रहा है। 6वीं शताब्दी ईस्वी से लेकर ये जाएगा 18वीं शताब्दी ईस्वी तक, 18वीं शताब्दी ईस्वी तक, ठीक है। अब यहां से काउंट कर लीजिए, तकरीबन 1200 साल का समय होता है। तो इस प्रकार कलचुरी जो हो जाते हैं छत्तीसगढ़ में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले वंश के तौर पे जाने जाते हैं। मतलब सर्वाधिक समय तक जिस वंश ने शासन किया वो कल्चुरी वंश, ठीक है। 1200 साल का समय। हालांकि ये जो 6वीं शताब्दी ईस्वी बता रहा हूं, यहीं से छत्तीसगढ़ में शुरुआत नहीं हुई, छत्तीसगढ़ के बाहर से शुरुआत हुई, लेकिन अल्टीमेटली है तो कल्चुरी पूरा यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक आ रहे, तो पूरी कल्चुरी का शासनकाल माना जाएगा अलग अलग क्षेत्रों में। तो लंबे समय तक शासन करने वाले वंशों में सबसे पहला नाम बोल सकते हो कलचुरियों का आता है, अगर पूरे भारत के संदर्भ में भी देखो तो भी, ठीक है। क्लियर इतनी बातें? आगे बढ़े, अब पूरा देखते हैं कि कहां से शुरू हो रहे हैं कल्चुरी वंश। कल्चुरी वंश का नाम है वंश कहां से पड़ा, इसके लिए थोड़ा सा हमको पौराणिक साक्ष्य पे जाना पड़ेगा, पौराणिक थोड़ी बातें बात करनी पड़ेगी। आइए देखते हैं ये पौराणिक बातें हैं क्या। सबसे पहले एक पौराणिक पात्र राजा मनु को याद करो। पौराणिक पात्र राजा मनु, सबसे पहले पुरुष इस बोल सकते हैं पूरे पृथ्वी पर सबसे पहले राजा, पहले शासक मनु, ठीक है।
आदि पुरुष मनु, ये हैहयवंशी नाम कहां से पड़ा वो बता रहा हूं, पहले इधर देखो, ठीक। इनके वंशज एक आए कार्तवीर्य, कार्तवीर्य, ठीक है, इनके एक वंशज का नाम कार्तवीर्य। मनु के वंशज कार्तवीर्य के जो वंशज कहलाए, मनु के वंशज कार्तवीर्य, और कार्तवीर्य के जो वंशज कहलाए वो कहलाए हैहयवंशी, हैहयवंशी, ठीक है। और फिर यहां पर जो वंशज हैं इसके अंतर्गत आने वाले समस्त शासक हैहयवंशी कहलाए। और कलचुरी जो है इसी कार्तवीर्य के वंशजों से अपने आप को रिलेट करते हैं, इसकी वजह से वो हैहयवंशी अपने आप को कहने लगे, ठीक है। और ये हैहयवंशी किस पर्टिकुलर कलचुरी शासक ने अपने आप को कहा था, यह भी एक प्रश्न बनता है, तो ध्यान रखिएगा। पृथ्वीदेव प्रथम, पृथ्वीदेव प्रथम ने अपने आप को हैहयवंशी कहा था। यह जानकारी मिलती है अमोदा ताम्रपत्र से। ये सारी बातें फिर से देखोगे, पृथ्वीदेव के अमोदा ताम्रपत्र से ये जानकारी मिलती है, अमोदा ताम्रपत्र से जानकारी मिलती है कि पृथ्वीदेव प्रथम ने अपने आप को हैहयवंशी कहा था। तो बात समझ में आई। ये पौराणिक पात्र मनु, मनु कार्तवीर्य, कार्तवीर्य के वंशज कहलाए हैहयवंशी। इन्हीं हैहयवंशी से कलचुरी अपने आप को रिलेट किए, इस कारण कलचुरी हैहयवंशी भी कहलाए। ये हैहयवंशी होने के पीछे रीजन है। बाकी तो फिर सारा क्या उच्चारण है, कलचुरी को कटचूरी बोल दिया, कटचूरी बोल दिया, ठीक। चेदी या चंदी वंश क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि चेदी महाजनपद वाले क्षेत्र में शासन कर रहे थे, तो यहां से चंदी नरेश कहलाए या चेदी नरेश कहलाए, ये रीजन है। तो सारा रीजन क्लियर है क्या नाम के पीछे? नाम के पीछे सारा रीजन क्लियर है। हैहयवंशी क्यों कहलाए? पृथ्वीदेव बोल रहे हैं, अपने आप को रिलेट कर रहे हैं इस हैहयवंशी शासकों से। अमोदा ताम्रपत्र में जानकारी मिलती है। हो गई इतनी बातें, इतनी बातें क्लियर है क्या? समय क्लियर है? नामकरण कैसे हुआ क्लियर है? क्या क्या अन्य नामों से बोला जाता है क्लियर है? आइए राजधानी देखते हैं, कलचुरियों की कौन कौन सी राजधानी हुआ करती थी, ठीक है। छत्तीसगढ़ में राजधानियों की बात हम बाद में करेंगे, पहले देखिए कि छत्तीसगढ़ के बाहर कौन कौन सी राजधानियां थी। <clears throat> सबसे पहली राजधानी के तौर पे हमको नाम पता चलता है माहिष्मती का। किसका? माहिष्मती। माहिष्मती ये क्षेत्र है इंदौर के आसपास, मध्य प्रदेश, इंदौर के आसपास, वो साउथ इंडिया वाला नहीं, जैसे कि मैंने प्रीवियस सेशन में भी बताया था। ये माहिष्मती वो जो आप देखे हो मूवी में बाहुबली, उसमें वो वाला माहिष्मती नहीं है, साउथ इंडिया का माहिष्मती नहीं है। ये माहिष्मती जो है मध्य प्रदेश के इंदौर के आसपास वाला क्षेत्र है ये, ठीक है। ये वो माहिष्मती है। महेश्वर नामक क्षेत्र, इसको अन्य नाम महेश्वर नामक क्षेत्र से भी हम रिलेट कर सकते हैं। महेश्वर, इंदौर के पास महेश्वर वाला क्षेत्र माहिष्मती, ठीक है। ये इनकी पहली राजधानी बनी।
इसके बाद समय समय पर हम देख पाते हैं जैसे कि इनके आगे आने वाले इनके बहुत सारे भाई भतीजे आगे जाके और फिर इनकी पीढ़ियां आगे बढ़ी, अलग अलग क्षेत्रों में फैलते गए, अलग अलग क्षेत्रों में फैलते गए, तो इनकी अलग अलग ब्रांचेस भी भारत में फैलती गई, तो अलग अलग राजधानी भी हम पढ़ते हैं, तो उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। कुछ लोग महिष्मती, शुरुआत तो महिष्मती से हुई, फिर कुछ लोग चले गए उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र में, तो उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्र में राजधानी बन जाएगी। मध्य प्रदेश वाला ऑलरेडी चल रहा है, वहां के मध्य प्रदेश से शाखा से निकल के छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में आ जाएंगे, तो छत्तीसगढ़ में बहुत सारी राजधानियां बनेंगी। समझ पा रहे हो, अलग अलग जगह पे एक्सपांशन हो रहा है इनका, उसके हिसाब से राजधानियां हो रही है, ठीक है। महिष्मती के बाद जो आप देख पाते हो राजधानी के तौर पे कालिंजर, ठीक है, कालिंजर, ये कालिंजर यूपी वाले क्षेत्र, यूपी और एमपी के बॉर्डर में आता है ये क्षेत्र वैसे तो, ठीक है। कालिंजर ये इनकी राजधानी रही। कालिंजर के अलावा प्रयाग, गोरखपुर, ये भी सारी राजधानी रही। क्लियर क्या? काशी, और फिर एक ब्रांच हम देख पाते हैं त्रिपुरी की। किसकी? त्रिपुरी। तो छत्तीसगढ़ के बाहर कलचुरियों की इतनी सारी राजधानी थी। बोलो, महिष्मती महेश्वर, यहां से शुरुआत हुई इनकी राजधानी की। इनके जो बोल सकते हैं आगे आने वाली पीढ़ियां इधर उधर फैलती गई, जहां इन्होंने शासन किया वहां राजधानी बना ली, कलचुरी ही कहलाए क्योंकि पीढ़ियां थी उसकी। तो अलग अलग क्षेत्रों में रहकर शासन करने की वजह से राजधानी अलग अलग बनी, उन्हीं राजधानियों का नाम हम ध्यान रख रहे हैं। कहीं से भी प्रश्न पूछ देता है, इस कारण मैं इनका इतिहास बता रहा हूं आपको। और चूंकि ये बताने के पीछे मेरा रीजन ये नहीं है कि मैं कहीं से भी खोज के लाके आपको बता रहा हूँ, सिर्फ कुछ एक्स्ट्रा बताना इस बोल के इस नाम से, जी नहीं। ये सारा जो डिटेल आपका दिया हुआ है ये हिंदी ग्रंथ अकादमी रामकुमार बेहार जी के बुक में दिया हुआ है। इस कारण जो भी बात रामकुमार बेहार जी की बुक में दिया हुआ है उसको हमको कम से कम करना ही पड़ेगा, और उससे प्रश्न कहीं से भी पूछे जा सकते हैं और पूछे गए भी हैं, है ना। तो बोले महिष्मती इंदौर के आसपास वाला क्षेत्र जिसको हम महेश्वर के नाम से भी जानते हैं। उसके अलावा कालिंजर यूपी एमपी बॉर्डर, अगर जिला लेंगे तो यूपी पर्टिकुलर, ठीक है, लेकिन कालिंजर का किला अगर बोले तो वो एमपी में आता है। दोनों में अंतर समझिए, कालिंजर क्षेत्र यूपी, कालिंजर का किला बोले कालिंजर फोर्ट वो एमपी में, ठीक। पन्ना, पन्ना डिस्ट्रिक्ट एमपी का, यूपी एमपी का जस्ट बॉर्डर है ये। प्रयाग ये आपको पता है वर्तमान में इलाहाबाद वाला क्षेत्र यूपी, गोरखपुर यूपी, काशी मतलब वाराणसी मतलब यूपी, ठीक है, एकदम क्लियर। उसके अलावा त्रिपुरी एमपी। तो अभी कलचुरी जो है कहां पर खेल रहे हैं? ये एमपी यूपी एमपी यूपी में खेल रहे हैं अभी, ओके। फिर इनका एक्सपांशन छत्तीसगढ़ में कालांतर में होगा, बाद में होगा। इतना क्लियर है सभी को? I hope इतना क्लियर है। तो आज हमको क्या सर सभी शाखा के कलचुरियों के बारे में पढ़ना है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं पढ़ना, बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है।
आपको पहले माहिष्मती से शुरू करके तीन शासक के नाम बताऊंगा, उसके बाद जितने भी शासक आज हम देखेंगे, बहुत सारे शासक के नाम है, वो सारे त्रिपुरी के होने वाले हैं, क्योंकि आप त्रिपुरी के कल्चुरी, त्रिपुरी की कल्चुरी करके बहुत ज्यादा नाम सुनते हो, तो त्रिपुरी के कल्चुरी शासक पढ़ने जरूरी है, क्योंकि त्रिपुरी के ही कल्चुरी की शाखा छत्तीसगढ़ में आएगी, सीधी बात है। लेकिन शुरू कर रहे हैं माहिष्मती से, क्योंकि यहां पर नींव रखी जा रही है कलचुरियों की। आइए, इतना क्लियर सभी को? ये स्लाइड क्लियर है क्या? आगे बढ़ सकते हैं, चलिए आइए लाइन से समझिएगा। पहले मैं राजधानी माहिष्मती के तौर पे बता रहा हूं आपको शासकों के नाम। माहिष्मती पहला हेडिंग, माहिष्मती के अंतर्गत आने वाले शासकों के तीन नाम आप देखेंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है। माहिष्मती के अंतर्गत आने वाले पहले शासक कृष्णराज। क्या? कृष्णराज। इनको कलचुरियों के मूल पुरुष या आदि पुरुष कहा जा रहा है। मूल पुरुष या आदि पुरुष कहा जा रहा है। आदि पुरुष किसको कहते हैं या मूल पुरुष किसको कहते हैं, ऑलरेडी मैं बता चुका हूं। First person, the first person, किसी भी डायनेस्टी का पहला पर्सन, पहला शासक आदि पुरुष कहलाता है। तो कलचुरियों का पहला शासक कृष्णराज, ठीक है, इनको आदि पुरुष बोला गया। समय की शुरुआत तकरीबन आप मान लो 550 ईस्वी के आसपास की बात कर रहा हूं मैं। टाइमलाइन एग्जैक्ट बिल्कुल ध्यान नहीं रखना है, जहां रखना होगा टाइम मैं बताऊंगा, यहां टाइम ध्यान में नहीं रखना है, बस रेफरेंस के लिए कि क्या चल रहा है अभी, कौन सा समय चल रहा है, बस इतना। 550 एकदम याद होना चाहिए, ये नहीं कह रहा हूं मैं। यहां तक क्लियर है क्या? ठीक है, चलिए कृष्णराज को बोला आदि पुरुष पहले शासक। ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट प्रश्न पूछता है कलचुरियों के आदि पुरुष कौन है या प्रथम शासक कौन है, आंसर आएगा कृष्णराज। ठीक, आदि पुरुष या मूल पुरुष, कल्चुरी वंश के प्रथम शासक आदि पुरुष कृष्णराज। दूसरे और तीसरे तीन शासक का नाम हमको टोटल यहां पर ध्यान रखना है कृष्णराज के बाद, मतलब दो, कृष्णराज के बाद दो और। यहां तक सभी को क्लियर है फ्रेंड्स? ठीक है, चलिए कृष्णराज के बाद आपको याद रखना है शंकर गण। शंकर गण, इसके बाद तीन शंकर गण और देखोगे आप जो त्रिपुरी शाखा से संबंधित है। ठीक है, कोई बात नहीं, अभी हम चल रहे हैं माहिष्मती वाले। कृष्णराज, शंकर राज और तीसरे शासक बुद्धराज। ठीक, ये तीन शासक का नाम ध्यान रखो जो माहिष्मती शाखा से संबंधित है जब कलचुरियों की शुरुआत हो रही थी। फिर से बोलो, कृष्णराज मूल पुरुष हो गए, सबसे पहले शासक हो गए सर, ठीक है। दूसरे शासक हो गए शंकर गण और तीसरे शासक हो गए बुद्धराज। इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी? यहां तक किसी को दिक्कत नहीं है?
चलिए, बुद्धराज के बारे में एक बात आपको ध्यान रखना है। एक और बात देखो, शुरू में शुरुआत हुई माहिष्मती से, फिर धीरे धीरे हम देख पाते हैं ये त्रिपुरी में आ गए, अल्टीमेटली है एमपी, ये भी एमपी है मतलब मध्य प्रदेश है। आगे जाके त्रिपुरी भी देखेंगे वो भी मध्य प्रदेश एमपी ही होने वाला है। तो मतलब पर्टिकुलर अलग अलग क्षेत्र में शासन करने की वजह से नाम अलग अलग दे दिया जा रहा है पर्टिकुलर केंद्र को जो राजधानी के तौर पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। अभी माहिष्मती पढ़ रहे हैं तो ये तीन शासक। बुद्धराज के समय जो शाखा थी वो उसके बाद से हम देख पाते हैं कि कलचुरी जो है वो त्रिपुरी में भी चले जाते हैं और कुछ चले जाते हैं उधर यूपी की तरफ। मैं बताऊंगा इसके बाद सीक्वेंस, अभी पहला तीन नाम आपको क्लियर होना चाहिए। एक और बात बुद्धराज के बारे में जो मैं बता रहा था वो ये था कि एक चालुक्य नरेश मंगलेश का नाम ध्यान रखना। चालुक्य नरेश मंगलेश को इन्होंने पराजित किया था, को पराजित किया, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ क्लियर। सॉरी, उसको पराजित नहीं किया, उससे पराजित हुए, ठीक है, मंगलेश से पराजित हुए, चालुक्य नरेश मंगलेश से पराजित हुए बुद्धराज, मतलब उनसे लड़ाई हुई थी, चालुक्य नरेश मंगलेश से लड़ाई हुई थी। कहीं से भी कुछ भी प्रश्न पूछ सकता है करके ये सारे फैक्ट मुझे बताने पड़ रहे हैं, ठीक है। एक और बात आपको ध्यान रखनी है कि जो आप एलिफेंटा की गुफा देखते हो, अजंता एलोरा एलिफेंटा की गुफा, भारत के इतिहास में जब आप देखते हो कि कौन से वंश के शासकों ने उसका निर्माण करवाया, गुफा हम उसमें पढ़ते हैं कि कौन सी गुफा किससे संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पर एक जो गुफा पढ़ते हो मुंबई में, एलिफेंटा की गुफा ना, तो एलिफेंटा की गुफा बनवाने में कलचुरियों को भी श्रेय दिया जाता है, ठीक है। तो एलिफेंटा की गुफा का श्रेय, कलचुरियों को भी दिया जाता है करके ध्यान में रख लेना, कलचुरियों को भी, कलचुरियों को भी, ठीक है। यहां तक क्लियर है? ठीक, यहां तक हमको क्लियर हो गया, ये तीन नाम हमको क्लियर हो गए। अब इसके बाद माहिष्मती के हो गए, क्योंकि माहिष्मती इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि शुरुआत हो रही है, माहिष्मती इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि शुरुआत हो रही है। अब हम इसके बाद देखेंगे त्रिपुरी, त्रिपुरी के शासक देखेंगे। आइए यहीं से शुरू करेंगे फ्रेंड्स। यहां पर अब आप हेडिंग डाल देंगे त्रिपुरी के कल्चुरी, त्रिपुरी के कल्चुरी। एमपी में ही रहकर अपना क्षेत्र परिवर्तित कर दिया तो आ गए त्रिपुरी में, कहलाए त्रिपुरी के कल्चुरी, त्रिपुरी के कल्चुरी। अब इसमें लाइन से आप शासकों के नाम पढ़ेंगे। त्रिपुरी से कैसे एक्सपांशन यूपी की तरफ हुआ ये भी आपको बताने की कोशिश करूंगा, बस समझते चलिएगा, थोड़ा ध्यान में रखते चलिएगा। चलिए देखते हैं त्रिपुरी के कल्चुरी। त्रिपुरी की कल्चुरी के संस्थापक कौन थे अगर बोला जाए तो वामराज देव का नाम याद रखना है, पहले शासक, ठीक है, पहले शासक वामराज देव। वैसे तो 1 2 3 नंबरिंग डाल के पढ़ाना सही नहीं है क्योंकि कुछ शासकों के नाम है, बीच में कुछ शासकों के नाम गायब है, तो सीक्वेंस नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। ये जो नंबरिंग डाल रहा हूं सिर्फ हमने जो शासक पढ़ रहे हैं उनकी नंबरिंग के तौर पे बस बता रहा हूं आपको, वो सीक्वेंस वाइज हो ऐसा जरूरी नहीं है। समझ में आई बात आपको? वामराज देव संस्थापक।
त्रिपुरी के कल्चुरी के संस्थापक कौन? वामराज देव। तो प्रश्न किसी भी तरीके से पूछे, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से क्वेश्चन पढ़ लेना। त्रिपुरी में कल्चुरी के संस्थापक बोले तो वामराज देव, त्रिपुरी के संस्थापक बोले कृष्णराज, छत्तीसगढ़ में त्रिपुरी के संस्थापक बोले कलिंगराज। ये अलग अलग सारी बातें हैं, ठीक है, क्लियर है। तो वामराज देव त्रिपुरी के कल्चुरी के संस्थापक। अब वामराज देव के बारे में देखो कि कैसे इनके समय त्रिपुरी में तो ठीक है इनका शासन है, एमपी वाले क्षेत्र में शासन है, कैसे इनका एक्सपांशन यूपी की तरफ होता है। वो प्रयाग, काशी, गोरखपुर, कालिंजर क्षेत्र, ये सारा देख रहे हो, यहां पर कैसे इनका एक्सपांशन होता है, अब मैं वो बताने वाला हूं, ठीक है। ये जो वामराज देव का जब समय चल रहा था तो इसमें उत्तर भारत में एक प्रमुख शासक जिसका नाम मैंने कल ही डिस्कस किया था, जो है हर्षवर्धन, पुष्यभूति वंश के हर्ष, राजा हर्ष। उनका क्षेत्र कन्नौज वाले क्षेत्र में था, आसपास पूरा वही उत्तर भारत वाला क्षेत्र चल रहा है, यूपी वाला क्षेत्र चल रहा है, तो वहां पर उनका शासन था। लेकिन जैसे ही हर्ष की मृत्यु होती है, अंतिम हिंदू सम्राट बोलते हैं हर्ष को, पुष्यभूति वंश, जैसे ही उनकी मृत्यु होती है तो आसपास के जितने भी वंश थे उनको मौका मिल जाता है कि इस उत्तर भारत वाला क्षेत्र में अधिकार अपना जमा सके। तो हर छोटे छोटे वंश ट्राई करते हैं, मतलब मैं इनको छोटा नहीं कह रहा हूं, हर एक वंश ट्राई करता है कि इस क्षेत्र में, कन्नौज वाले क्षेत्र में, उत्तर भारत वाले क्षेत्र में अधिकार कर लें। उसमें से एक वंश त्रिपुरी भी, कल्चुरी भी है। उन्होंने भी कोशिश की कि हर्ष की मृत्यु के पश्चात जो रिक्ति आई है उस क्षेत्र को अपने साम्राज्य में मिला लिया जाए। और उसी प्रयास में वामराज देव ने क्या किया कि त्रिपुरी से जाकर ये जो कालिंजर वाला क्षेत्र है, प्रयाग वाला क्षेत्र है, गोरखपुर वाला क्षेत्र है, इसको अपने साम्राज्य में मिला लिया। और यहां से इनका एक्सपांशन एमपी से चला जाता है यूपी की तरफ, ठीक है, जो हमने देखा था ना प्रयाग, काशी, ठीक है, कालिंजर, तो इस समय एक्सपांशन होता है इनका। कैसे? क्षेत्र को तो जीता लेकिन वहां रह के शासन नहीं किया, अपने भाइयों को वहां पर शासन के लिए छोड़ गए, अपने भाइयों को शासन के लिए दे दिया ये यूपी वाला क्षेत्र पूरा, ठीक है। और इनके एक भाई का नाम ध्यान रखना, लक्ष्मण राज, ठीक है, लक्ष्मण राज जो मैंने बताया, आगे जाके वो भी 2 और 3 लक्ष्मण राज देखने को मिलेंगे। इनके जो भाई लक्ष्मण राज है वो अलग है, ठीक है क्या। तो देखो इनके बारे में क्या क्या बातें ध्यान में रखनी है। पहली बात कि इन्होंने त्रिपुरी की कल्चुरी की स्थापना की, संस्थापक है। उसके अलावा कालिंजर, प्रयाग, अब देखो पूरा एक साथ करके मैं यूपी कर दे रहा हूं, उत्तर प्रदेश कर दे रहा हूं। कालिंजर यूपी में प्रयाग, काशी, गोरखपुर ये सारे आ जाएंगे। तो कालिंजर यूपी क्षेत्र को हर्ष की मृत्यु के पश्चात अपने साम्राज्य में मिलाया, अपने साम्राज्य में मिलाया या फिर साम्राज्य को जीता कर देना, यूपी क्षेत्र को जीता, ऐसा ये ज्यादा अच्छा रहेगा। यूपी क्षेत्र को जीता, यूपी क्षेत्र को जीता एवं अपने भाई लक्ष्मण राज को, लक्ष्मण राज को यूपी क्षेत्र, उत्तर प्रदेश क्षेत्र, जिसमें यही सारे क्षेत्र आ जाएंगे, खासकर गोरखपुर, गोरखपुर शासन के लिए दिया, शासन के लिए दिया। क्लियर ये बात, ये बात क्लियर? पहली बात इसकी वामराज देव की कि कैसे कैसे एक्सपांशन हो रहा है। खुद शासन नहीं किए, यूपी वाला क्षेत्र को जीत लेने के बाद अपने भाई लक्ष्मण राज को दे दिया, जाओ शासन करो। एक और बात, फिर जैसे लक्ष्मण राज वहां पर शासन किए, इनके और भी पीढ़ी के कुछ शासक रहे होंगे, वो इधर उधर यूपी में और फैल गए। और जब ये अयोध्या के पास जाकर शासन करने लगे, गोरखपुर अयोध्या के पास जाकर शासन करने लगे, ये ब्रांच अलग हो गई। और ये जो ब्रांच इनके बाद से जो निकल के आई <clears throat> जो यूपी में शासन कर रही है, वो सरयू पार के कल्चुरी कहलाए। क्या कह रहा है? सरयू पार के कल्चुरी कहलाए। <clears throat> एक नई ब्रांच सरयू पार के कल्चुरी। तो देखो, माहिष्मती अलग, <clears throat> Tripuri अलग, सरयू पार के अलग, आगे छत्तीसगढ़ के अलग। बात सुन में, वामराजदेव त्रिपुरी के हैं, त्रिपुरी में रह गए, बस क्षेत्र को जीता, अपने भाई लक्ष्मण राज को दे दिया। लक्ष्मण राज के साथ जो भी इस पीढ़ी के, मतलब इस वंश से संबंधित कुछ लोग रहे होंगे, वो आसपास पूरे क्षेत्र में फैल गए, तो उनकी ब्रांच यूपी में अलग हो गई। तो जो यूपी में रह के कल्चुरी शासन कर रहे थे वो कहलाए सरयू पार के कल्चुरी। <coughs> सॉरी, <clears throat> इतनी बातें क्लियर है क्या? I hope इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। अभी वामराज दो ही चला रहे हैं अभी, ठीक है। अब देखो, चूंकि कालिंजर क्षेत्र इन्होंने जीता, चूंकि कालिंजर क्षेत्र इन्होंने जीता, इन्होंने अपने आप को एक उपाधि से विभूषित किया। वैसे तो बहुत सारी उपाधि ली थी इन्होंने, लेकिन अपने आप को एक मेन उपाधि कालिंजर जीतने के बाद इन्होंने अपने आप को दी, जो था कालिंजर वराधीश्वर। कालिंजर वराधीश्वर, वराधीश्वर की उपाधि से अपने आप को विभूषित किया इन्होंने, ठीक है। कालिंजर वराधीश्वर अपने आप को उपाधि दे रहे। इसके अलावा परमेश्वर, ठीक है, महाराजाधिराज, परम भट्टारक, ये सारी उपाधि भी इन्होंने लिया हुआ है। लेकिन चूंकि देखो जैसे ये परम भट्टारक हो गया, महाराजा धीराज हो गया, परमेश्वर हो गया, ये जो उपाधियां हैं ये बहुत सारे शासक लेते हैं, इस कारण यहाँ से प्रश्न नहीं बनते। प्रश्न बनते हैं ऐसी किसी उपाधि से, ठीक है, ऐसी किसी उपाधि से। क्लियर, एकदम क्लियर। आगे बढ़े, वामराजदेव हमारे हो गए पूरे इधर।
अब हम आगे बात करते हैं, अगले आने वाले शासक त्रिपुरी के कल्चुरी चल रहे हैं, अभी त्रिपुरी के कल्चुरी चल रहे हैं ना, त्रिपुरी के ही पढ़ेंगे आज मेन। दूसरे शासक का नाम हम पढ़ते आइए वामराज देव के बाद। सारी चीजें फिर से एक बार क्विक रिवीजन में करवाऊंगा, सिर्फ सुनते चलो। वामराज देव के बाद आएंगे शंकरगण प्रथम। शंकरगण प्रथम। अब सर इसके पहले जो शंकरगण बताए थे वो प्रथम क्यों नहीं है? क्योंकि वो महिष्मती के हैं, वो शंकरगण अलग। त्रिपुरी के अंतर्गत जितने शंकरगण आएंगे उनका नाम हम 1 2 3 रखेंगे। 3 शंकरगण केवल त्रिपुरी में आएंगे, एक शंकरगण पहले देखा है, 4 शंकरगण हो गए टोटल, ठीक है। तो तीनों को चारों को अलग अलग करिएगा, जो 3 है वो त्रिपुरी के अंतर्गत आ रहे हैं, एक जो शंकरगण देखा था वो माहिष्मती के अंतर्गत है। क्लियर हो गया। तो शंकरगण प्रथम, एक नाम याद करो। चलो दूसरे शासक त्रिपुरी के, ठीक है। इस शंकरगढ़ प्रथम की जानकारी हमको सागर मध्य प्रदेश के अंतर्गत आने वाला एक जिला सागर शिलालेख से प्राप्त होती है। सागर शिलालेख से जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। किसकी? शंकरगण प्रथम की। इसको शंकरगण पढ़ने को भी मिलता है, शंकरगण पढ़ने को भी मिलता है, दोनों सही है। ऐसा जो लिखा है ज्यादा सही मुझे लगता है, शंकरगण, ठीक है, प्रथम। क्लियर है, हो पा रहा है? आगे बढ़े। शंकरगण प्रथम के बाद आएंगे तीसरे शासक यहां पर लक्ष्मण राज प्रथम। लक्ष्मण राज प्रथम। अब यहां पर फिर दुविधा आ गई कि सर वो जो वामराज देव के भाई आपने लक्ष्मण राज बताया था, क्या ये वही है? नहीं, ये वही नहीं है संभवतः। वो जो लक्ष्मण राज थे वो चले गए यूपी की तरफ, लेकिन ये आपके कहां पर है? त्रिपुरी में ही है। पहले शासकों को वही रहता था कि भैया अपने दादा अपने परदादा के नाम पे ही नाम रख दो, वैसे ही चल रहा है इधर। बहुत सारे शासकों में हम देखने को मिलता है ऐसा नाम, है ना, कि कोई दादा का नाम है तो वही पोते का भी हो जाएगा, परपोते का भी हो जाएगा, प्रथम द्वितीय तृतीय करके वही चल रहा है इधर, ठीक है ना। तो ये लक्ष्मण राज पहली बार आ रहे हैं त्रिपुरी के अंतर्गत। वो जो आए थे वामराज देव के भाई, वो चले गए थे यूपी की तरफ, वो अलग है, ये अलग है। तो लक्ष्मण राज प्रथम, ठीक। लक्ष्मण राज प्रथम के समय एक इंपॉर्टेंट बात हमको ध्यान में ये रखनी है कि एक दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंश इस समय जो चल रहे थे वो चल रहे थे राष्ट्रकूट, ठीक है। तो राष्ट्रकूट शासक गोविंद तृतीय से इनके अच्छे संबंध स्थापित हुए, से इनके अच्छे संबंध स्थापित हुए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इसलिए हो सकता है क्योंकि राष्ट्रकूट वंश हम भारत के इतिहास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण वंश के तौर पे पढ़ते हैं, जो दक्षिण भारत का वंश था राष्ट्रकूट। तो राष्ट्रकूट एक शासक का नाम आपको याद रखना है गोविंद तृतीय, ठीक है। तो उनसे अच्छे संबंध स्थापित हो गए थे लक्ष्मण राज के। तो मतलब इस प्रकार हम कह सकते हैं लक्ष्मण राज प्रथम के साथ राष्ट्रकूट वंश की जो मित्रता थी वो अच्छी थी।
ओके, आराम से। समय चल रहा है तकरीबन 800 ईस्वी, 800 ईस्वी के बाद वाला, मतलब 9वीं शताब्दी ईस्वी चल रहा है। 800 के बाद, 800 ईस्वी के बाद वाला समय चल रहा है यहाँ पर, ठीक है, उसके बाद वाला समय चल रहा है, 9वीं शताब्दी ईस्वी उसको बोलेंगे। आसपास जब राष्ट्रकूट पढ़ते हो तो वो भी वही समय होता है, आप देख लीजिएगा। इसी कारण जब भारत का इतिहास क्लियर होता है ना तो ये पढ़ने में ज़्यादा ईजी होती है। तो खैर ज़्यादा कुछ है भी नहीं, तो डायरेक्ट हम ध्यान में रख सकते हैं। ओके, हो गए तीन शासक हो गए। आइए चौथे शासक का नाम देखते हैं इसके बाद, कोकल प्रथम। ठीक है, कोकल प्रथम अगले शासक का नाम, कोकल प्रथम। क्लियर है क्या? लक्ष्मण राज के बाद आ गए कोकल प्रथम। कोकल प्रथम, कोकल प्रथम के बारे में एक बात बोली जाती है कि राजधानी ठीक है वामराज देव ने स्थापित किया, लेकिन स्थायी रूप से त्रिपुरी को राजधानी बनाने वाले में कोकल प्रथम का नाम आता है। तो त्रिपुरी को कलचुरियों की स्थायी राजधानी इन्होंने बनाया। त्रिपुरी को इन्होंने कलचुरियों की स्थायी राजधानी बनाया। किसने? कोकल प्रथम ने। वामराजदेव के समय क्या हुआ था बोलो? वामराजदेव ठीक है त्रिपुरी में रह के शासन कर रहे हैं, लेकिन उनका ध्यान बाकी क्षेत्रों में भी है। वो यूपी में भी जा रहे हैं, अपने भाइयों को भी इधर उधर फैला रहे हैं, अलग अलग राजधानियों का निर्माण करवा रहे हैं, समझ रहे हो? लेकिन कलचुरियों की राजधानी त्रिपुरी ही होगी फिक्स तौर पे। अब से ये कौन बोला? कोकल प्रथम। तो त्रिपुरी को स्थायी राजधानी बनाने वाले में अगर पूछा जाए कौन से शासक, तो आपको कोकल प्रथम नाम आएगा। ये निर्भर करता है प्रश्न कैसा पूछा जाता है। दोनों मैंने स्थिति स्पष्ट कर दी आप लोगों के लिए, ठीक है, प्रश्न पर निर्भर करेगा। इनका समय आते आते तक देखो, यहां पर मैंने बोला कि 800 ईस्वी के बाद का समय है। इनका जो समय चल रहा था वो चला था 850 ईस्वी से। लक्ष्मण राज का तकरीबन माना जाता है कि 825 से 850 ईस्वी के बीच शासन था, और फिर 850 के बाद कोकल प्रथम आ गए, जस्ट लक्ष्मण राज प्रथम के बाद इनका शासन रहा। ठीक है, जैसा कि आप देख पाते हो कि इसके पहले आने वाले लक्ष्मण राज प्रथम ने, शासक ने राष्ट्रकूटों से अच्छी मित्रता निभा ली थी, कर ली थी, वही मित्रता जारी रहती है। साथ ही साथ कोकल प्रथम ने राष्ट्रकूट के अलावा एक और भारत के राजवंश भोज राजवंश से भी मित्रता कर ली थी। तो कोकल प्रथम के समय राष्ट्रकूट एवं भोज वंश से मित्रता या से अच्छे संबंध स्थापित हुए। ठीक है, ये दूसरी बात कोकल प्रथम से रिलेटेड।
क्लियर है क्या? इतना क्लियर है? इसके अलावा एक और वंश से इन्होंने संबंध स्थापित करने की कोशिश की और वो थी चंदेल वंश, वो थे चंदेल वंश। ठीक है, कैसे संबंध स्थापित किए इन्होंने? चंदेल वंश से इन्होंने वैवाहिक संबंध स्थापित किए, मतलब चंदेल वंश की एक राजकन्या जिनका नाम था नोनल्ला, सॉरी माफ करो नट्टा देवी, माफ करो नट्टा देवी, उनसे कोकल प्रथम ने विवाह किया। तो देखो ये चंदेल वंशी शासक एमपी में ही शासन करते थे। राष्ट्रकूट और भोजवंश से अच्छी मित्रता या अच्छे संबंध थे। उसके अलावा चंदेल वंश शासकों से या चंदेल वंश से इन्होंने वैवाहिक संबंध स्थापित किए। कैसे? चंदेल वंशी राजकन्या नट्टा देवी से विवाह, नट्टा देवी से विवाह। क्लियर? क्लियर एकदम। तो ये तीन बात कोकल प्रथम के संदर्भ में ध्यान रखना। तीन शासक पढ़ लिए, एक बार फिर से बोलो, मतलब चार टोटल हो गए। सबसे पहले वामराजदेव पढ़ा था पहले पेज में, इसके बाद शंकरगढ़ प्रथम, लक्ष्मण राज प्रथम, कोकल प्रथम, और सभी के बारे में कुछ कुछ बातें। आइए अगले शासक देखें। पांचवें शासक इनके पुत्र। इसके पहले देखो लक्ष्मण राज संभवतः कोकल प्रथम के पिताजी है, माफ करो ये पिताजी है पुत्र। रिलेशन एकदम से क्लियर नहीं, और रिलेशन पे पढ़ो भी मत, कौन किसका पुत्र पिता छोड़ो, आप क्रोनोलॉजी ध्यान रखो, शासकों के नाम ध्यान रखो, बस खत्म करो। ठीक है, पिता पुत्र के चक्कर में मत पढ़ो। कोकल प्रथम के बाद अब जो शासक आएंगे उनका नाम होगा शंकरगण द्वितीय। इसके अलावा इनका नाम मुग्धतुंग, मुग्धतुंग या फिर रण विग्रह भी है। ठीक है, ये सारे एक ही शासक हैं, अलग अलग नाम के साथ। शंकरगण द्वितीय को मुग्धतुंग या फिर रण विग्रह के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये कोकल प्रथम के पुत्र हैं, ये क्लियर है, ये क्लियर है। तो पांचवें शासक बोलो कौन? शंकरगण द्वितीय, मुग्धतुंग या रणविग्रह, एक ही नाम है, एक ही शासक है, अलग अलग नाम के साथ, एक ही नाम मतलब अलग अलग नाम, एक ही शासक। ठीक है, अब इनके समय देखो ये क्या हो रहा है। पहली बार छत्तीसगढ़ में एंटर करने वालों में ये आएंगे। हुआ क्या था सुनो, इनके समय हम बात नोट करेंगे। ये जो शंकरगण द्वितीय है जिनको हम मुग्धतुंग के नाम से जान रहे हैं, जब हम छत्तीसगढ़ की कल्चुरी पढ़ते हैं तो इनका नाम आता है। होता क्या है सुनो, ये जो शंकरगढ़ द्वितीय है ये घूमते फिरते आते हैं छत्तीसगढ़ के पाली क्षेत्र में। कहां पर? पाली क्षेत्र में।
वहां पर ये पाते हैं कि यहां पर कुछ शासकों का अधिकार है, साम्राज्य है। जो शासक थे सोमवंशी, जो शासक थे सोमवंशी, पाली क्षेत्र, कोरबा वाला क्षेत्र, मतलब पूरा वो सर्कल, वहां पर ये आते हैं और पाते हैं कि यहाँ पर सोमवंशी शासकों का साम्राज्य है। वहां से ये सोमवंशी शासकों से पाली क्षेत्र छीन लेते हैं, इस क्षेत्र में विजय प्राप्त कर लेते हैं और खुद शासन नहीं करते। इस क्षेत्र को जीतने के बाद ये वापस आ जाते हैं त्रिपुरी में और इस क्षेत्र में अपने भाइयों को लगा देते हैं, जाओ बेटा ऐश करो। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं? घूमते फिरते शंकरगढ़ द्वितीय छत्तीसगढ़ में प्रवेश किए, पाली क्षेत्र में आए। ये कोरबा बिलासपुर वाला पूरा सर्कल, यहां पर इन्होंने पाया कि सोमवंशी शासकों का साम्राज्य है। उस सोमवंशी शासकों से उस साम्राज्य को अपने में मिला लिया या फिर ले लिया या जीत लिया, ठीक है। लेकिन इस क्षेत्र को जीतने के बाद शंकरगढ़ द्वितीय जो है वहां पर रह के शासन नहीं करते, वो वापस त्रिपुरी आ जाते हैं और जो इनके भाई हैं उनको इस पाली क्षेत्र में लगा देते हैं, बोल देते हैं कि जाओ पाली क्षेत्र तुम्हारा, जाओ तुम ऐश करो, शासक बन जाओ वहां के। बाद में फिर क्या होता है, जैसे ये शंकरगढ़ द्वितीय वापस त्रिपुरी में आते हैं, उनके भाई इस पाली क्षेत्र में रहना शुरू करते हैं, वापस सोमवंशी शासक उठ के खड़े होते हैं और वापस इनके भाइयों को हराकर वापस भेज देते हैं त्रिपुरी, और फिर से पाली क्षेत्र में सोमवंशियों का शासन हो जाता है स्थापित। तो ये पूरा सीक्वेंस है, ध्यान में रखिएगा। तो शंकरगढ़ द्वितीय पाली क्षेत्र में आए, जीता, अपने भाइयों को दे दिया शासन करने के लिए, इनके भाई कुछ समय रहकर शासन किए, वापस सोमवंशी शासक एकजुट हुए, लड़ाई किए इनके भाइयों से, इनके भाइयों को वापस भेज दिए और फिर से सोमवंशी शासकों का यहाँ पर शासन हो जाता है। फिर थोड़े बाद में जाके देखते हैं एक शासक आता है लक्ष्मण राज, जो संभवतः इसी वंश का है, मतलब इसी वंश का है। उसका पुत्र आता है कलिंगराज। वो कलिंगराज अंतिम रूप से इन सोमवंशी शासकों को हराते हैं और छत्तीसगढ़ में कलचुरियों की स्थापना करते हैं। ये पूरा क्लियर सीक्वेंस ध्यान रखना। तो पाली क्षेत्र में विजय, भाइयों को दिया, भाइयों से शासक वापस सोमवंशी शासकों के पास, सोमवंशी शासकों के पास, फिर सोमवंशी शासकों के पास से जो अंतिम रूप से ये क्षेत्र ले लेगा वो ले लेगा कलिंगराज, ठीक है। और कलिंगराज किसका पुत्र था? तो लक्ष्मण राज। अब ये कौन लक्ष्मण राज है? ये गुत्थी है, इसमें ना पढ़ो भैया, इतना देर से चिल्ला रहा हूं, कुछ हाँ हूं, कुछ भी थम्स अप बोल दो यार। बातें समझ में आ रही है कि नींद आ रही है, या वीडियो ओपन करके बैठ गए हो कि लिखते जा रहे हो, कुछ तो बोलो। थोड़ी स्टोरी है, हाँ हो सकती है बोर हो, लेकिन क्या करें। हाँ क्लियर हो रहा है? चलो, तो ये पांचवें शासक शंकरगढ़ द्वितीय मुग्धतुंग रण विग्रह, इनका संबंध छत्तीसगढ़ से है। यहां पर छत्तीसगढ़ में कलचुरियों ने दस्तक दे दी। क्लियर, सभी को क्लियर। बोला जाता है कि कोकल प्रथम के 18 पुत्र थे, 18, जिसमें से एक शंकरगढ़ द्वितीय पाली क्षेत्र जीते और 18 पुत्र हैं, मतलब शंकरगढ़ के बहुत सारे भाई हैं, वही भाइयों को भेज दिया पाली क्षेत्र में, जाओ करो मौज मस्ती करो।
मजा आ रहा है, इंद्रजीत बोल रहे हैं मजा आ रहा है, मेरे को तो नहीं लगता कहीं से मजा आ रहा है इस प्रकार का स्टोरी। चलो खैर आओ, अच्छी बात है, इंटरेस्ट आ रहा है, अच्छी बात है, मैं नहीं बोलता ऐसा, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, अगर इंटरेस्ट ले रहे हो, मजा आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। आइए अब इसके बाद हम शंकरगण के पुत्र के बारे में देखेंगे, पुत्रों के बारे में देखेंगे पुत्रों के बारे में। आइए ठीक है, शंकरगण द्वितीय, मैं नेक्स्ट पेज ले लूंगा, ज्यादा मजा आएगा। <clears throat> Next page ले लेता हूं, ज्यादा मजा आएगा, क्योंकि उसमें मैं पूरा फ्लो डायग्राम के माध्यम से बताऊंगा। ठीक है, फ्लो डायग्राम के माध्यम से बताऊंगा। सबसे पहले मैं यहां ऊपर में लिख देता हूं शंकरगण द्वितीय, जिसका नाम मुग्धतुंग है। ठीक, इसके दो पुत्र के बारे में बात करेंगे, शंकरगण द्वितीय के दो पुत्र के बारे में बात करेंगे। क्लियर है क्या? एक हो जाएंगे बालहर्ष, एक हो जाएंगे युवराज देव, युवराज देव प्रथम, जिनका अन्य नाम केयूर वर्ष भी है, केयूर वर्ष भी है। ठीक है, शंकरगण द्वितीय के दो पुत्र बालहर्ष और युवराज देव प्रथम, जिनका नाम केयूर वर्ष भी है। इतना क्लियर क्या? ठीक है, युवराज देव प्रथम के बारे में दो तीन बातें ध्यान में रख लेना। जो अभी तक मित्रता चली आ रही थी राष्ट्रकूट से कलचुरियों की, वो मित्रता युवराज देव के समय समाप्त हो जाती है। ठीक है, राष्ट्रकूटों से जो मित्रता चल रही थी कलचुरियों की, वो युवराज देव प्रथम के समय समाप्त हो जाती है। मतलब यहां से कलचुरियों की राष्ट्रकूटों से मित्रता समाप्त। ठीक, एक राजकन्या, चालुक्य राजकन्या नोहला का नाम ध्यान रखना। तो नोहला से विवाह इन्होंने किया, प्रश्न पूछ सकता है इस शासक का विवाह किस राजकन्या से हुआ, ऐसा प्रश्न पूछ सकता है, तो ध्यान में आना चाहिए। युवराज देव प्रथम का विवाह नोहला, जो एक चालुक्य राजकन्या थी, उनसे हुआ। नोहला नामक राजकन्या से विवाह हुआ। ये दूसरी बात किसके संबंध में? युवराज देव के संबंध में, प्रथम है। ठीक है, तो ये दो बात जो है ना, राजदेव युवराज देव प्रथम के समय ध्यान रख लेना। एक मित्रता समाप्त होगी राष्ट्रकूटों से, एक चालुक्य राजकन्या नोहला से विवाह हुआ इनका, हो गया। शंकरगढ़ द्वितीय के दोनों पुत्र हैं, बालहर्ष और ये। ठीक, आगे बढ़े, पहले इनको हम कर देते हैं इस प्रकार, ऐसा करेंगे बॉक्स में ना तो मजा आता है, थोड़ा अच्छा दिखता है ना। चलो अब किसके पुत्र की तरफ आगे बढ़े, आओ अब पुत्र बढ़ेंगे बालहर्ष की तरफ, सॉरी इनके पुत्र की तरफ, युवराज देव के पुत्र की बात करेंगे, युवराज देव प्रथम के पुत्र की बात करेंगे यहाँ पर। ठीक है, युवराज देव प्रथम के पुत्र अब कहलाएंगे दो, दो पुत्र होंगे, दो पुत्र होंगे फिर से। एक युवराज देव द्वितीय, खुद अपने पुत्र का नाम अपने नाम पे रख दिया।
नहीं माफ करो, अपने पुत्र के नाम पे नहीं रखा, इनके पुत्र लक्ष्मण राज आएंगे। रुक जाओ रुक जाओ, यहाँ थोड़ा सीक्वेंस गड़बड़ा गया, यहाँ सीक्वेंस गड़बड़ा गया। इनके केवल एक पुत्र ध्यान रखना, लक्ष्मण राज। लक्ष्मण राज, अभी कौन से नंबर के लक्ष्मण राज है बोलो, कौन से नंबर के लक्ष्मण राज है ये? ये लक्ष्मण राज द्वितीय कहलाएंगे। इसके पहले सीक्वेंस वाइज चलते हुए लक्ष्मण राज पहला देखा था इधर, वाम राजदेव के भाई अलग, ये अलग, ये पहले, अब जो आ रहे हैं वो दूसरे, ठीक है। तो ये लक्ष्मण राज द्वितीय, अब ठीक है। तो इनका नाम आप करो ऐसा बॉक्स में बंद, ये इनके पुत्र कहलाए लक्ष्मण राज द्वितीय, ठीक है, हो गया। अब लक्ष्मण राज के दो पुत्र जो मैं बता रहा था, वो लक्ष्मण राज के दो पुत्र का नाम आपको ध्यान रखना है। एक दादाजी के नाम पे, मतलब लक्ष्मण राज ने अपने एक पुत्र का नाम अपने पिताजी के नाम पे रखा, जो था युवराज देव द्वितीय। अभी क्लियर है, युवराज देव द्वितीय, युवराज देव द्वितीय, ठीक है, अपने पिताजी के नाम पे रख दिया, मतलब पोता दादा एक नाम के, युवराज देव द्वितीय। और एक अपने पर दादा के नाम पे रख दिया, मतलब लक्ष्मण राज के दादा के नाम पे रख दिया, शंकर गण तृतीय, शंकर गण तृतीय, ठीक है। क्या मैं फिर से करवाऊंगा सारा, फिर से करवाऊंगा सारा, एक बार क्विक रिवीजन करवाऊंगा, अभी बस दिमाग में रखते चलो। हुआ क्या देखो, शंकरगढ़ द्वितीय मुग्ध तुंग, दो पुत्र बालहर्ष युवराज देव, युवराज देव के पुत्र लक्ष्मण राज द्वितीय, अपने एक पिताजी के नाम पे रखने एक पुत्र का नाम और अपने दादाजी के नाम पे रखने एक का नाम, ठीक है। अब युवराज देव की पीढ़ियों के बारे में पढ़ेंगे, शंकर गण तृतीय के पीढ़ियों के बारे में हमको नहीं पढ़ना है क्योंकि जानकारी नहीं है, जानकारी नहीं है भाई, ठीक है क्या। आओ, युवराज देव द्वितीय के बाद जो शासक आएंगे, क्या बोल रहे हो, कम से कम इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट्स अच्छा, इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट से अच्छा है? बिल्कुल नहीं यार, जो टेक्निकल चीजें होती है, कॉन्सेप्चुअल चीजें होती है ना, वो ज्यादा मजा आती है यार इस तरीके के फैक्ट से। ठीक है, आपको पढ़ना है, मुझे पढ़ाना है तो करके हो रहा है, लेकिन ये ज्यादा बोर है। इंस्टेड की जहाँ कोई कोई साइंस आता है, कॉन्सेप्ट आता है, इंजीनियरिंग आती है, वो ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग होता है। I hope क्या मुझे अच्छा लगता है, आप लोगों को पता नहीं, साइंस जनरली लोगों को अच्छा लगता है भाई। यहाँ पर क्या है ना, इस तरीके की स्टोरीज जो है, ठीक है, स्टोरी में इंटरेस्ट आता है, अच्छी बात है, लेकिन इतने सारे फैक्ट का क्या करोगे, इतने सारे फैक्ट का क्या करोगे। चलो खैर आगे बढ़े सीक्वेंस में। लक्ष्मण राज द्वितीय, युवराज देव द्वितीय, शंकरगढ़ तृतीय। आगे बढ़े, युवराज देव द्वितीय के जो पुत्र हैं वो आएंगे कोकल द्वितीय। कौन?
कोकल द्वितीय, कोकल द्वितीय, कोकल द्वितीय के बाद शासक आएंगे गांगेय देव, गांगेय देव। ठीक, सुनते चलना बस, शासक के नाम यहां ध्यान रखना है, ज्यादा कुछ ध्यान में नहीं रखना है। गांगेय देव के बाद शासक आएंगे कर्ण। कर्ण के बाद जो शासक आएंगे वो आएंगे यश कर्ण, यश कर्ण। यश कर्ण के बाद जो शासक आएंगे उनका नाम होगा गया कर्ण, गया कर्ण। ये पूरे शासक, ठीक है। और अंतिम शासक यहां पर मैं लिख देता हूं अलग से, इसके बाद अंतिम शासक आते हैं कि नहीं ये क्लियर नहीं है, लेकिन हां इस त्रिपुरी के कल्चुरी के अंतिम शासक का नाम आपको नहीं भूलना है, वो है विजय सिंह। ठीक है, विजय सिंह कल्चुरी, त्रिपुरी के कल्चुरी के अंतिम शासक ना, ये त्रिपुरी के कल्चुरी के अंतिम शासक की बात कर रहा हूं मैं। तो अंतिम शासक हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं, नाम पूछ देते हैं डायरेक्ट। क्लियर है क्या? तो बस इतने शासक का नाम आपको ध्यान रखना है बस। ये पूरा आपका फ्लो डायग्राम। चलो इसको बॉक्स में बंद करते हैं। एक बार फिर से मैं रिपीट करूंगा सारा जो भी चीज हमने आज पढ़ा है उसको पूरा रिवीजन करवाऊंगा एक बार फिर से, बस एक बार यहाँ पर रिवीजन कर लो। युवराज देव प्रथम, लक्ष्मण राज द्वितीय, युवराज देव द्वितीय, शंकरगण तृतीय, कोकल द्वितीय, इसके नीचे गांगादेव, कर्ण, यशकर्ण, गया कर्ण। ये इजी है, थोड़ा याद करना है ना, रिस्पेक्टिवली इजी है। गांगेदेव के संबंध में एक चीज ध्यान रख लेना, इन्होंने एक उपाधि धारण की थी विक्रमादित्य की, ठीक है। तो विक्रमादित्य जो है बहुत सारे शासक ने ये उपाधि धारण की थी, जिसमें आप सबसे प्रमुख चंद्रगुप्त द्वितीय को मानते हो, राइट, गुप्त वंश के। लेकिन गांगेदेव ने भी विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। क्वेश्चन अगर पूछे तो ध्यान में होना चाहिए। उसके अलावा कोकल द्वितीय भी इस वंश के प्रतापी शासक माने जाते हैं, क्योंकि इन्होंने बहुत सारे वंश को पराजित किया था, जिसमें आते हैं कन्नौज के शासक, कन्नौज के शासकों को पराजित किया था जो भी उस समय कन्नौज में शासन कर रहे थे, ठीक है। इसके अलावा कुछ चालुक्य शासकों को भी इसने पराजित किया था, ये भी जानकारी प्राप्त होती है। कन्नौज के शासक, चालुक्य शासक, इसके अलावा गौड़ क्षेत्र, गौड़ क्षेत्र मतलब वर्तमान का बंगाल क्षेत्र बोल सकते हो, उस क्षेत्र में शासन करने वाले शासकों को भी पराजित किया था, ठीक। तो कोकल द्वितीय इस तरीके से प्रतापी शासक नजर आ रहे हैं। कन्नौज, चालुक्य, गौड़ शासकों को इन्होंने पराजित किया था, ये लिख लेना पूरा, ठीक, ये पूरा लिख लेना, शासकों को इन्होंने पराजित किया था, पराजित हुए नहीं थे, पराजित इन्होंने किया था।
ओके, तो ये हो जाता है पूरा त्रिपुरी के कल्चुरी। ठीक, एक बार फिर से क्विक रिवीजन, जब आप raipur k kalchuri पढ़ोगे तो उसमें ये सारे जो आखिरी आखिरी के नाम देखने को मिलेंगे, जैसे गांगेदेव हो गए, गयाकर्ण हो गए, ये सब नाम आपको फिर से देखने को मिलेंगे और ये वही कल्चुरी होने वाले। ठीक है, जब हम raipur k kalchuri या ratanpur k kalchuri पढ़ेंगे ना, तो इनका कुछ कुछ लोगों के नाम आपको फिर से देखने को मिलेंगे, तो ये ध्यान रखे रहना, मैं ये कह रहा हूँ, ये ध्यान रखे रहना। ठीक है, चलिए आइए एक बार रिवीजन कर लेते हैं, तो आज का हमारा टॉपिक हो जाएगा पूरा। ये क्या हो गया यार, ये बड़ा गड़बड़ी होता है, देखो हट गया होगा सारा पूरा, ये देखो अब मैं क्या बोलूँ, बोलो। ऐसा टेक्निकल इशू में कुछ नहीं कर सकते, और इसी कारण जब एक बार क्लास डिले होती है ना तो वो होती ही जाती है। जैसे एक बार क्लास कल जो था वो किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से मॉर्निंग में नहीं हुआ, इवनिंग करना पड़ा, इवनिंग में 6 बजे नहीं हुआ, लाइट गोल हो गई, रात को 9 बजे करना पड़ा, उसके चक्कर में फिर आज शाम को करना पड़ा, आज शाम में क्लास हो तो कल शाम को करना पड़ेगा, यही चलता है बस। अब देखो यहाँ रिवीजन करवाने वाला था, गया सारा पूरा। चलो कोई बात नहीं, एक बार मन में रिवीजन करते हैं, मन में रिवीजन करते हैं, कोई बात नहीं, यहाँ से सारी चीजें हट गई। वीडियो को फिर से देख लेना, वीडियो पूरा वीडियो देखने का ऑप्शन है तुम्हारे पास, चिंता मत करो, वीडियो देखने का ऑप्शन है तुम्हारे पास, है ना। ऑफलाइन क्लास होता तो फिर हो जाता गच्चा, इंद्रजीत के अनुसार ऑफलाइन का क्लास होता तो गच्चा हो जाता, है कि नहीं? लेकिन अभी गच्चा नहीं हुआ है, रिकॉर्डेड वीडियो आपके पास है ऑलरेडी। मन में रिवाइज करेंगे, रिकॉर्डेड वीडियो ठीक चल रहा है बिल्कुल, चलो मन में रिवाइज करेंगे। सबसे पहले मैंने बात की जब त्रिपुरी की कलचुरियों की शुरुआत हुई थी, त्रिपुरी की कलचुरी से शुरू करते हैं क्योंकि उसके पहले उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलो माहिष्मती पे से शुरुआत कर दें अगर, तो सबसे पहले मूल पुरुष हमने पढ़ा था कृष्णराज, क्लियर। कृष्णराज के बाद हमने देखा नाम शंकरगण का, माहिष्मती के कलचुरी बता रहा हूं। तीसरे शासक का नाम माहिष्मती वाले त्रिपुरी बार बार निकल रहा है, माहिष्मती वाले कलचुरियों के शासक के तौर पे पहला नाम हमने देखा, या त्रिपुरियों की नींव रखी जिसने कृष्णराज मूल पुरुष, ठीक। दूसरे शासक हमने देखा, शासक का नाम हमने देखा शंकरगण, और तीसरे शासक का नाम हमने देखा था बुद्धराज। अभी सिर्फ हम नाम याद कर रहे हैं, क्लियर हो गया इतना। उसके बाद त्रिपुरी वंश शुरू हो जाता है, त्रिपुरी शाखा मतलब त्रिपुरी शाखा शुरू हो जाती है, और कलचुरियों की त्रिपुरी शाखा के संस्थापक के तौर पे हम वामराज देव का नाम देखते हैं। क्लियर होगा वामराज देव। वामराज देव के संबंध में मैंने बहुत सारी बातें बताई थी, जैसे इन्होंने कालिंजर क्षेत्र के अलावा, मतलब वो एमपी में ही आता है, उसके अलावा यूपी वाले क्षेत्र में अपने साम्राज्य का विस्तार किया, जिसमें प्रयाग, काशी, गोरखपुर ये सारे क्षेत्र आ रहे थे। अपने भाई लक्ष्मण राज को यूपी वाला क्षेत्र मतलब गोरखपुर वाला क्षेत्र दे दिया शासन करने के लिए, और वापस आ गए त्रिपुरी में, ठीक है।
उपाधि धारण की कालिंजर वराधीश्वर, ठीक है, ये वामराजदेव के बारे में पढ़ रहे हैं। वामराजदेव के बाद जो शासक आ रहे हैं त्रिपुरी के दूसरे शंकरगण प्रथम, ठीक है, शंकरगण प्रथम, इनकी जानकारी सागर शिलालेख से प्राप्त होती है, ये भी हमने देखा। शंकरगण प्रथम के बाद आ रहे हैं लक्ष्मण राज प्रथम, हो रहा याद, हो रहा याद। लक्ष्मण राज प्रथम के समय हमको देखने को ये मिलता है कि इनकी जो मित्रता थी वो राष्ट्रकूटों से थी। उस समय अच्छे संबंध स्थापित हो चुके थे राष्ट्रकूटों से, बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़े, लक्ष्मण राज प्रथम के बाद आएंगे कोकल प्रथम। कोकल प्रथम के संबंध में हमने दो तीन बातें देखी थी, जिसमें देखा था क्या कि त्रिपुरी स्थायी राजधानी बन गई, त्रिपुरी स्थायी राजधानी बन गई कोकल प्रथम के समय से। उसके अलावा इनकी मित्रता राष्ट्रकूट के अलावा भोज वंश के शासकों के साथ भी हो गई, भोज वंश से अच्छे संबंध स्थापित हो गए कोकल प्रथम की। और कोकल प्रथम के संबंध में ये जो मैंने बात बताई कि इनकी जो मित्रता है राष्ट्रकूट के अलावा भोज वंश से भी है, ये जानकारी हमको बिलहरी लेख से मिलती है, बिलहरी अभिलेख से मिलती है। ये बात ऐड कर लो आप, ये बात बतानी शेष रह गई थी। बिलहरी लेख से ये जानकारी मिल रही है। कोकल प्रथम की जो मित्रता थी वो राष्ट्रकूट के अलावा भोज वंश से भी थी। एक चंदेल वंशी राजकन्या से इनका विवाह हुआ जिनका नाम था नट्टा देवी। तो तीन वंश से संबंध यहां पर नजर आ रहा है, राष्ट्रकूट, भोज और चंदेल वंश। कोकल प्रथम के फिर आगे जाके हम आगे वंशज देखते हैं शंकर गण द्वितीय, जिनका नाम था मुग्धतुंग। वहां से फिर पूरा फ्लो डायग्राम बन के आ रहा है, एक तरफ बालहर्ष, एक तरफ युवराज देव, ठीक है। युवराज देव प्रथम के पुत्र हुए लक्ष्मण राज द्वितीय। लक्ष्मण राज द्वितीय के दो पुत्र ऐसे निकल के आगे, ऐसे निकल के आगे ना, बोर्ड में ऐसा था ना तो ऐसा बता रहा हूं। लक्ष्मण राज द्वितीय के पुत्र एक अपने दादाजी के नाम पे युवराज द्वितीय, युवराज देव द्वितीय, और एक अपने लक्ष्मण राज के दादा के नाम पे, ये कह रहा हूं लक्ष्मण राज के पुत्रों के बारे में बता रहा हूं, लक्ष्मण राज द्वितीय के पुत्रों के बारे में। एक उन्होंने अपने पिताजी के नाम पे रख दिया युवराज देव द्वितीय, और एक अपने उन्होंने अपने दादाजी के नाम पे रख दिया शंकर गण तृतीय। ये दो पुत्र युवराज देव द्वितीय के। अब नीचे आने वाले सभी हमको वंशजों के बारे में पढ़ना है। युवराज देव द्वितीय के बाद आएंगे कोकल द्वितीय। कोकल द्वितीय एक प्रतापी शासक जिन्होंने कन्नौज, गौड़ और क्या बताया था, चालुक्य, चालुक्य शासकों को हराया। कोकल द्वितीय के बाद आप देखें गांगेदेव, गांगेदेव के बाद आपने देखा कर्ण, फिर यश कर्ण, फिर गया कर्ण, ठीक है क्या। और अंतिम शासक Vijay Singh. I hope revision हो गया होगा आप सभी का, ठीक है क्या।
मुग्ध तुंग के बारे में क्या बताया था एक बार क्विक रिवीजन कर लेना। पहली बार छत्तीसगढ़ में दस्तक मुग्ध तुंग ने दी थी, जो आपके शंकरगढ़ द्वितीय पाली क्षेत्र में आके पाली क्षेत्र को जीता, अपने भाइयों को दे दिया, भाई मारपीट के भगा दिए गए, वापस वापस सोमवंशियों के क्षेत्र में आ गया, मतलब हाथ में आ गया साम्राज्य। फिर आगे जाके कोई लक्ष्मण राज आते हैं, त्रिपुरी के ही थे मानते हैं, और उनके पुत्र कलिंग राज आके पाली क्षेत्र को अंतिम रूप से जीतते हैं और यहाँ पर कल्चुरी वंश की स्थापना करते हैं। तो ये था आज कलचुरियों का इतिहास कि कलचुरी कैसे आए, इनके बारे में हमने देखा। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के कलचुरी, वो हमारी शुरुआत होगी। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में छत्तीसगढ़ के कलचुरी को लेकर। धन्यवाद आप सभी को।